दोस्तों, एक रिपोर्ट के अनुसार अगर इस दुनिया की सारी दौलत को सब में बराबर बांट दिया जाए तो वो वापस कुछ सालों में उन लोगों के पास वापस पहुंच जाएगी जिनके पास अभी सबसे ज़्यादा दौलत है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जो rich mindset वाले लोग हैं वो पैसों के इस गेम को समझते हैं, वो पैसे से पैसा बनाना जानते हैं, पैसों से अपने लिए काम करवाना जानते हैं। जबकि poormindset वाले लोग दौलत मिलने के बाद भी कुछ ही सालों में वापस पुरानी हालत में पहुंच जाएंगे। दोस्तों, एक बार दो दोस्त होते हैं, दोनों एक ही क्लास में पढ़ते हैं, दोनों की जॉब भी एक साथ लगती है। जॉब लगने के बाद पाँच साल तक दोनों पाँच लाख रुपए सेव कर लेते हैं। अब एक दोस्त उन पाँच लाख रुपए से नई चमचमाती कार खरीद लेता है और दूसरे दोस्त को भी वो ऐसा ही करने के लिए कहता है। लेकिन दूसरा दोस्त कहता है कि मैंने उन पाँच लाख रुपए से कुछ हाई क्वालिटी स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दिया है जिनमें मैं लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्टेड रहूँगा। अब पाँच साल बाद पहले वाले दोस्त की कार पुरानी हो चुकी है और उसकी सैलरी का एक बड़ा भाग उसके पेट्रोल, इंश्योरेंस, पार्किंग और मेंटेनेंस पे जा रहा है। और वहीं दूसरे दोस्त को हर साल डिविडेंड के रूप में एक नई आमदनी होती है। उसके शेयर्स का प्राइस तो बढ़ा ही है, साथ ही उसकी एक पैसिव इनकम डिविडेंड के रूप में उसके पास आ रही है। अब सैलरी तो उसकी आ ही रही है, साथ ही उसके स्टॉक्स भी उसे पैसिव इनकम दे रहे हैं। पैसिव इनकम मतलब कि जब आपके काम किए बिना ही आपकी एसेट्स आपको इनकम दे रही हो। जो लोग डिविडेंड के बारे में नहीं जानते उनकी जानकारी के लिए बता दें कि स्टॉक मार्केट में जो अच्छी कंपनीज होती हैं वो अपने प्रॉफिट का कुछ भाग अपने शेयर होल्डर्स के साथ बांटती हैं, जिससे जिसके पास उस कंपनी के जितने शेयर होंगे उसी के अनुपात में जो प्रति शेयर डिविडेंड कंपनी ने डिक्लेयर किया है उतना डिविडेंड उस शेयर होल्डर को मिलेगा। जैसे मान लो कि आपके पास किसी कंपनी के दो हज़ार शेयर हैं और कंपनी आठ रुपये प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड डिक्लेयर करती है, तो आपको दो हज़ार रुपये प्रति शेयर के हिसाब से आठ रुपये प्रति शेयर का जो डिविडेंड मिला है उस हिसाब से सोलह हज़ार रुपये का आपको डिविडेंड मिल जाएगा। दोस्तों, जहां एक दोस्त के पास पाँच साल बाद एक खटारा कार बच जाती है, वहीं दूसरे दोस्त के पास उसकी उसी पाँच लाख की इनकम से एक इनकम का नया सोर्स क्रिएट हो जाता है और उसकी पाँच लाख की जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है अब वो बारह परसेंट सालाना ब्याज की दर से लगभग बढ़ के वो जो है वो नौ लाख के आसपास हो चुकी है। अब वो चाहे तो इस इनकम से कार खरीद सकता है। ये सिर्फ एक माइंडसेट का फ़र्क है। यही सोच ही इंसान को आगे चलकर गरीब या अमीर बनाती है। अमीर लोगों का माइंडसेट कुछ इस तरह का होता है जिससे वो और अमीर होते जाते हैं और हम यही सोचते रहते हैं कि अमीर लोगों की किस्मत अच्छी होती है। दोस्तों, अगर आप अपने ट्वेंटीज़ में हैं तो आपको rich mindset रखने की ज़रूरत है और poormindset से दूर रहने की ज़रूरत है। इस वीडियो में मैं आपके साथ सात ऐसे पॉइंट शेयर करूंगा जिससे आप भी rich mindset के साथ अपनी लाइफ को जी पाओगे और अमीर बन पाओगे। सबसे पहले जो पॉइंट है वो है कि एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का फ़र्क आपको पता होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप अमीर बनना चाहते हो तो आपको एसेट्स और लाइबिलिटीज़ में डिफरेंस पता होना बहुत ज़रूरी है। एसेट्स वो चीज़ है जो आपकी जेब में पैसा डालती है, मतलब जैसे कि आपके किसी मकान से आपके पास हर महीने रेंट आता है, आपके स्टॉक से आपको डिविडेंड मिलता है, आपने कोई बुक लिखी है वहाँ से आपको रॉयल्टी मिलती है। इसके साथ ही आपकी एसेट्स की वैल्यू धीरे धीरे बढ़ती रहती है। और लाइबिलिटी मतलब वो चीज़ जो आपकी जेब से पैसा निकालती है, जैसे आपकी कार जिसमें आप हर महीने पेट्रोल के रूप में, पार्किंग है, इंश्योरेंस है, मेंटेनेंस है, ऐसे काफ़ी सारी चीज़ों में आपका जो है जेब से खर्च होता रहता है।
इसके अलावा जैसे जैसे वो पुरानी होती जाएगी उसकी वैल्यू भी कम होती जाएगी। महान निवेशक वॉरेन बफेट साहब कहते हैं कि अगर आप आज उन चीज़ों को खरीदते हो जिनकी आपको ज़रूरत नहीं है तो भविष्य में आपको उन चीज़ों को बेचना पड़ेगा जिनकी आपको ज़रूरत है। अमीर माइंडसेट वाले लोग अपना पूरा फोकस पहले एसेट्स बनाने पर क्रिएट करते हैं। जब एक बार वो अपनी एसेट्स को बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो वो एसेट्स उनके लिए पैसे बनाने का काम करती है, जिससे वो और अमीर होते जाते हैं। जबकि पुअर माइंडसेट वाले लोग अपनी सारी इनकम को उन चीज़ों में खर्च करते हैं जिनकी उनको ज़रूरत भी नहीं होती। उनका काम पंद्रह हज़ार रुपये के फ़ोन से चल सकता है, लेकिन वो दूसरों को दिखाने के लिए एक लाख रुपए का फ़ोन खरीदते हैं। उनका काम चार लाख की सेकेंड हैंड कार से भी चल सकता है, लेकिन वो बीस लाख रुपए की न्यू ब्रांड कार खरीदते हैं, और वो भी ईएमआई पर। महंगे ब्रांडेड कपड़े, महंगे हॉलीडेज़ के चक्कर में वो अपने फाइनेंस को पूरी तरह से बिगाड़ देते हैं और एक दिन कर्ज के जाल में फंस जाते हैं। अब यहाँ ये नहीं कहा जा रहा कि आपको चीज़ें खरीदनी नहीं है, लेकिन आपको माइंडसेट को बदलने की ज़रूरत है। पहले एसेट्स बनाने पर आपको फोकस करना होगा, फिर आपकी एसेट्स आपके लिए इनकम जनरेट करने का काम करेंगी। खर्च सिर्फ वही कीजिए जिसकी आपको ज़रूरत है, वो नहीं जो आप दूसरों को दिखाना चाहते हो। पॉइंट नंबर टू है कि टाइम पैसों से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, मैक्सिमम लोग जितनी देर काम करते हैं उतना ही उनको इनकम होती है। जैसे आप कोई जॉब करते हो तो आपकी इनकम आपकी जॉब के हिसाब से फिक्स है। अगर आप महीने में ज़्यादा छुट्टियां कर लोगे तो आपकी सैलरी कट जाएगी। मतलब कि जितना टाइम आप अपने को बेच रहे हो उतना ही पैसा आपको मिल रहा है। जिस दिन आपने काम को टाइम नहीं दिया उस दिन आपकी कोई इनकम भी नहीं हुई। मतलब कि आपकी इनकम और टाइम में बहुत गहरी दोस्ती है। दोस्तों, rich mindset वाले लोग जानते हैं कि टाइम से मनी को अलग करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, महान निवेशक वॉरेन बफेट साहब भी कहते हैं कि if you don't find a way to make money while you sleep you will work until you die. मतलब कि अगर आप कोई ऐसा तरीका नहीं खोजते हो जिससे कि आप सोते समय भी पैसा बना सको तो आपको मरते दम तक काम करना पड़ेगा। rich mindset वाले लोग एसेट्स खरीदते हैं, यही एसेट्स उनके टाइम को उनकी इनकम से अलग करते हैं। जिस समय मैक्सिमम लोग अपनी सारी इनकम बस शो ऑफ के लिए खर्च कर रहे होते हैं, उसी समय rich mindset वाले लोग अपने लिए अलग तरह की एसेट्स जैसे stocks, mutual funds, real estate, gold bond, commercial properties और बिजनेस और ऐसी ही चीज़ों में इन्वेस्ट करते रहते हैं, ताकि एक समय बाद उनकी यही एसेट्स उनको इनकम देने का काम करें। तब भी जब वो सो रहे हों, तब भी जब वो छुट्टियां मनाने गए हों, तब भी जब वो अपने परिवार के साथ छुट्टियां मना रहे हों। यही माइंडसेट आपको भी रखने की ज़रूरत है। तीसरा पॉइंट है गुड डेट और बैड डेट में अंतर पता होना। दोस्तों, आजकल लोन लेना बहुत ही आसान हो गया है। हम लोग हर चीज़ के लिए लोन ले रहे हैं, चाहे मोबाइल फ़ोन हो, टीवी हो, फ्रिज हो, एसी हो और घर का कोई भी दूसरा सामान हो, हम हर चीज़ ईएमआई पर ले रहे हैं। और तो और कुछ लोग तो विदेश घूमने के लिए जाने के लिए भी लोन ले रहे हैं। अब इस पर बहुत से लोग कहते हैं कि कर्ज तो अमीर लोगों के ऊपर भी होता है। दोस्तों, हकीकत यही है कि हमें लुभावने ऑफर देकर इस डेट ट्रैप में फंसाया जाता है ताकि हम पूरी लाइफ इन लोन्स को चुकाने में लगा दें। rich mindset वाले लोग जानते हैं कि लोन बुरी चीज़ नहीं है, बल्कि उसे यूज़ करने का तरीका बुरा है।
वो लोग अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए लोन लेते हैं, जिससे उनका बिजनेस उन्हें कई गुना पैसे कमा के देता है, जिसके बाद वो लोन चुका सकते हैं। तो उनके लिए वो लोन एसेट्स बनाने के एक जरिए के रूप में काम कर रहा है। लेकिन हम उस लोन का यूज़ उन चीज़ों को खरीदने के लिए करते हैं जिनकी वैल्यू दिन प्रतिदिन कम होती जाती है। हम दूसरों को दिखाने के चक्कर में, ताकि हम अमीर दिखें, इस वजह से अपनी सारी लाइफ इन लोन्स को चुकाते रहते हैं। तो दोस्तों, आपको लोन के इस ट्रैप से बचने की ज़रूरत है और एक rich mindset अपनाने की ज़रूरत है। फोर्थ पॉइंट है इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन। rich mindset वाले लोग किसी भी चीज़ को किसी भी समय नहीं खरीदते हैं। वो पहले देखते हैं कि उनको उस चीज़ की ज़रूरत है भी या नहीं। उस चीज़ को खरीदने के लिए उनकी इनकम का कहीं एक बड़ा भाग नष्ट तो नहीं हो रहा है। वो ये भी सोचते हैं कि क्या ये चीज़ उनकी लाइफ में कोई वैल्यू ऐड भी करेगी या नहीं। अगर उसके लिए उन्हें वेट भी करना पड़े तो वो वेट करते हैं। लेकिन वहीं poormindset वाले लोग जब उनका दिल करता है वो उस चीज़ को खरीद लेते हैं बिना सोचे समझे, चाहे उनके पास बजट हो या ना हो। उन्हें बस तुरंत मिलने वाली खुशी चाहिए। बस कोई चीज़ पसंद आई, क्रेडिट कार्ड निकाला और कर दी पेमेंट। बस फिर क्या, एक और ईएमआई का दौर शुरू। और दोस्तों, इस इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन वाले माइंड से आपको दूर रहने की ज़रूरत है अगर आप ज़िंदगी में अमीर बनना चाहते हो। नंबर फिफ्थ पॉइंट है focus on learning. Poormindset वाले लोग बस रिजल्ट पर फोकस करते हैं। उन्हें बस ज़्यादा अच्छी जॉब चाहिए, ज़्यादा पैसे चाहिए और जल्दी से जल्दी वो बस अमीर बनना चाहते हैं। और इसी इच्छा में उनकी लाइफ का मैक्सिमम टाइम कब चला जाता है उन्हें पता भी नहीं होता। और आखिर में वे अपनी किस्मत को और परिस्थितियों को दोष देते हैं। जबकि वहीं rich mindset वाले लोग जानते हैं कि रिजल्ट हमेशा इनपुट और प्रोसेस का परिणाम होता है। वो जानते हैं कि अगर उन्हें ज़्यादा अच्छी जॉब चाहिए या ज़्यादा अच्छी सैलरी चाहिए तो उन्हें सीखना होगा। जितना ज़्यादा वो सीखेंगे उतना ही बेहतर उन्हें रिजल्ट मिलेगा। वो हमेशा सीखने पर फोकस करते हैं, हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते रहते हैं और अपने फील्ड के एक्सपर्ट बन जाते हैं। और उनकी यही लर्निंग उनके लिए एक इनकम जनरेट करने का काम करती है। नंबर सिक्स पॉइंट है फाइनेंशियल लिटरेसी। दोस्तों, हमें स्कूल में ये तो सिखाया जाता है कि पैसे कमाने कैसे हैं, लेकिन ये नहीं सिखाया जाता कि उन पैसों के साथ कैसा व्यवहार करना है, पैसों के प्रति हमारी साइकोलॉजी कैसे होनी चाहिए, पैसों को संभालना कैसे है। इसलिए मैक्सिमम लोग जितना पैसा कमाते हैं वो सब कहाँ चला जाता है उन्हें पता ही नहीं चलता। हम पैसों के बारे में बात ही नहीं करना चाहते, बस हम पैसों को कमाने की बात करते हैं। लेकिन वहीं rich mindset वाले लोग फाइनेंशियल नॉलेज गेन करते हैं। अगर आप सच में अमीर बनना चाहते हो, यहाँ ये बात गौर करने वाली है कि अमीर बनना ना कि अमीर दिखना, ये दोनों अलग-अलग तरह की बातें हैं। अगर आप सच में चाहते हो कि आपका पैसा आपके लिए काम करे तो आपको फाइनेंशियल नॉलेज को सीखने की ज़रूरत है। जितनी ज़्यादा आपकी नॉलेज बढ़ेगी उतना ही ज़्यादा आप पैसे से अपने लिए काम करवा पाओगे। दोस्तों, आपको ये सीखने की ज़रूरत है कि अमीरी इस बात से तय नहीं होती कि आप कितने महंगे कपड़े पहनते हो, कितनी महंगी गाड़ी में घूमते हो, कितना महंगा मोबाइल चलाते हो, कितने महंगे घर में रहते हो, बल्कि इस बात से तय होती है कि आपकी नेटवर्थ कितनी है।
मतलब कि आपके पास ऐसी कितनी एसेट्स हैं जो आपको लगातार इनकम बना के देती हैं। जितनी ज़्यादा आपके पास एसेट्स होंगी उतना ही ज़्यादा आप अमीर होते जाओगे। सेवन पॉइंट है सेविंग और इन्वेस्टमेंट। poormindset वाले लोग हमेशा बचत करने पर ध्यान देते हैं। वो अपने पैसों को अपने पास कैश के रूप में या फिर सेविंग अकाउंट में, एफडी के रूप में रखते हैं, जहां उन्हें इन्फ्लेशन रेट से भी कम इंटरेस्ट मिलता है। जैसे सेविंग बैंक अकाउंट में आपको लगभग तीन से चार परसेंट का सालाना ब्याज मिलता है, लेकिन वहीं महंगाई जो है वो छः से लेकर सात परसेंट के रेट से बढ़ रही है। तो इस तरह से आपके पैसों की वैल्यू बढ़ने की जगह बल्कि कम हो रही है। वहीं rich mindset वाले लोग सेविंग की जगह इन्वेस्टमेंट पे फोकस करते हैं। वो अपने पैसों को ऐसी जगह इन्वेस्ट करते हैं जहां उनका पैसा महंगाई दर से वो इन्वेस्टमेंट के बारे में सीखते हैं, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, म्यूचुअल फंड हो, रियल एस्टेट हो, गोल्ड बॉन्ड हो। वो अपना फोकस सीखने पर लगाते हैं और फिर अपने पैसों को अलग अलग जगह इन्वेस्ट करते हैं, जिससे लॉन्ग टर्म में उन्हें बारह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न तो आसानी से मिल जाता है, जो कि महंगाई के रेट से लगभग दोगुना है। तो दोस्तों, आप भी इन्वेस्टमेंट को सीखिए। किसी के कहने पर या किसी टिप्स के बेस पर सोशल मीडिया में देखकर किसी शेयर, म्यूचुअल फंड या दूसरी जगह इन्वेस्ट मत कीजिए। खुद सीखो, पूरी रिसर्च करो, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए और उसके बाद ही अपने पैसों को इन्वेस्ट कीजिए।